Hello students, welcome to class first. Today I will teach you chapter 14. आज हम लोग 14 चैप्टर की रीडिंग लगाएँगे। लेसन का क्या नाम है? बंटी बंदर चला स्कूल। ठीक है, चलिए इसको रीडिंग लगाते हैं। राजू के घर के समीप एक मंदिर है। उस पर एक बंदरिया अपने बच्चे के साथ रहती है। बंदरिया ने बच्चे का नाम बंटी रखा है। आज बंटी का जन्मदिन है। बंदरिया ने कॉलोनी के सभी घरों में जाकर बताया कि आज बंटी का जन्मदिन है। वे शाम को स्वयं जन्मदिन के उपहार आदि लेकर मंदिर में पेड़ के नीचे आ जाएँ। वही धूमधाम से उसका जन्मदिन मनाएँगे। अब बताइए बंटी कौन था? बंदरिया ने अपने बच्चे का क्या नाम रखा? बंटी। ठीक है, समझ में आया? सभी कॉलोनी वासियों ने मुस्कुराकर उसे हाँ कह दी। समझ में आया? आपको भी बर्थडे बनाना बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, यहाँ पे बंदरिया ने अपने बच्चे का जन्मदिन मनाया। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। देखिए, शाम के समय सभी कॉलोनी वासियों कॉलोनी वासी आए। धूमधाम से बंटी का जन्मदिन मनाया गया। बंदरिया ने सभी उपहार कॉलोनी के बच्चों में बांट दिए। केवल एक उपहार उसने बंटी के लिए रखा, वह था स्कूल यूनिफॉर्म और स्कूल बैग में पुस्तकें। यह उपहार बंदरिया व बंटी को बड़ा पसंद आया। वहाँ उपस्थित सभी बच्चों से बंदरिया ने कहा कि वे ज, ये वे कल जब विद्यालय जाएं तो बंटी को भी साथ ले जाएं। बंटी स्कूल जाकर सभी बच्चों के साथ पढ़ना चाहता है। अगले दिन प्रातः शीघ्र ही बंदरिया ने बंटी को स्कूल के लिए तैयार किया। वह कॉलोनी के बच्चों के साथ स्कूल गया। टीचर जी उसे देखते ही बोली, अरे आज तो बंटी ही बाबू भी स्कूल आ गए, क्या पढ़ लिख कर जीवन में आगे बढ़ोगे? बंटी ने गर्दन हिलाकर कहा, हाँ। स्कूल का पहला दिन था, अतः टीचर ने उसे सुंदर चित्रों वाली एक पुस्तक दी जिसमें जंगल व अन्य पशुओं के चित्र बने थे चित्र थे। आधी छुट्टी में बच्चों ने बंटी को अपने भोजन में से थोड़ा थोड़ा दिया। उसने जी भर कर भोजन किया। छुट्टी होने पर वह बच्चों के साथ घर चल दिया। आज वह बड़ा प्रसन्न था। मंदिर के पेड़ पर बैठी उसकी माँ प्रतीक्षा कर रही थी। आते ही बंदरिया ने उसे गोद में भर लिया। पूछने पर सारी बात उसने बता दी। बंदरिया ने उसे बताया कि विद्यालय विद्या का मंदिर होता है, वहाँ ज्ञान का प्रसाद मिलता है। विद्यालय बनकर ही विद्यावान बनकर ही जीवन के वास्तविक उद्देश्य प्राप्त किए जा सकते हैं। समझ में आया स्टोरी?
कि किस प्रकार से बंदरिया अपने बच्चे को सीख दे रही है कि विद्यालय क्या होता है, ज्ञान का मंदिर होता है, जहाँ पर सभी लोग जाते हैं और ज्ञान को प्राप्त करते हैं। और वह बंदरिया भी चाहती थी कि उसका बच्चा भी वहाँ पर जाए और वह भी ज्ञान को प्राप्त करे। इस प्रकार विद्यावान बनकर ही जीवन के वास्तविक उद्देश्य को हम प्राप्त कर सकते हैं। स्टोरी कैसी लगी आप लोगों को? स्टोरी बहुत अच्छी है ना? चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for the watching.